नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। आज हम बनाने जा रहे हैं दो तरह के FlavoredYogurt, जो कि एक प्रकार का डेजर्ट भी है, जो कि healthy होने के साथ साथ टेस्टी भी है, जिसके इंग्रेडिएंट्स हमारे घरों में आसानी से मिल जाएंगे और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में ये तैयार हो जाता है। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाते हैं FlavoredYogurt. ये देखिए, दो कटोरे में हमने हाफ हाफ कप हंग कर्ड लिया है, जिसे हम योगर्ट भी कहते हैं। हमने दही को एक कपड़े में बांध लिया था और चार पाँच घंटे के लिए टांग दिया था ताकि उसका सारा पानी है जो निकल जाए। अब ये देखिए, एक केले को हमने काट लिया था, उसको फ्रीज़र में रख दिया था दो तीन घंटे के लिए फ्रोज़न होने के लिए। अब उसको हम मिक्सर जार में डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच चॉकलेट सिरप। आप चाहे तो चॉकलेट मेल्ट करके भी डाल सकते हैं इसको। अब इसमें हम डालेंगे हनी एक चम्मच। अब इसको हम ब्लेंड करेंगे। अब ये देखिए, ये हमारा ब्लेंड हो चुका है। चलिए अब इसको खोल के देख लेते हैं हम। वाह, कितना ब्यूटीफुल कलर आया, देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो चलिए अब ये जो हंग कर्ड है उसको हम एक बड़ा बोल में डाल लेते हैं। और अब ये जो हमने पेस्ट बनाया है केला और चॉकलेट का, वो हम इसमें डाल देंगे तीन चम्मच। ये देखिए, इसमें जो fruits जो है उसको हमने फ्रोज़न किया था, इसलिए किया था कि ये इसका टेक्सचर जो है वो बहुत ही सिल्की और स्मूथ होगा, इसके लिए उस fruits को हमने फ्रोज़न कर लिया था। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारे योगर्ट के साथ। ये देखिए, इस तरह से देखिए, ये देखिए कितना इसका टेक्सचर बहुत ही सिल्की और बहुत ही स्मूथ लग रहा है। देखिए, देखने में तो सुंदर है ही और खाने में भी बहुत ही ये healthy है। तब इसको हम सर्विंग बोल में डाल लेते हैं। तो ये देखिए, हमारा Banana-Chocolate Yogurt बिल्कुल तैयार हो गया। अभी हमने स्ट्रॉबेरीज़ ली है, दस बारह स्ट्रॉबेरीज़, इसको भी हमने फ्रोज़न कर लिया था फ्रीज़र में दो तीन घंटे के लिए। अब इसको भी हम मिक्सर जार में डाल लेते हैं। ये जो स्ट्रॉबेरीज़ जो मैंने ली है, मैंने टेस्ट की थी, ये बहुत ही मीठी है। अगर आप भी अपने स्ट्रॉबेरीज़ को टेस्ट कर लें, अगर खट्टी रहेगी तो आप उसमें शक्कर डाल लें। इसमें मैंने हनी डाला है।
इसमें हम हनी दो चम्मच डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा ब्लेंड होके रेडी हो चुका है। चलिए खोल के देखते हैं। वाह, देखिए कितना सुंदर कलर आया है इसका। बहुत ही प्यारा कलर आया है हमारे स्ट्रॉबेरीज़ के। तो चलिए जो ये हंकर्ड है, जो योगर्ट है, उसको उसको हम बड़े बोल में डाल लेते हैं। अब ये जो Strawberry का पेस्ट हमने जो ब्लेंड किया था वो इसमें डालेंगे हम। तीन चम्मच डाल देंगे इसमें हम। चलिए अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं। इसको तब तक हम मिक्स करते रहेंगे जब तक ये हमारा स्मूथ और सिल्की ना बन जाए। अगर आपके पास में फ्रेश स्ट्रॉबेरीज़ नहीं है तो आप Strawberry क्रश भी ले सकते हैं। अगर आप Strawberry क्रश यूज़ कर रहे हैं तो आप उसमें शक्कर ना डालें, क्योंकि क्रश ऑलरेडी बहुत मीठी होती है। तो ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छा बन गया है योगर्ट। ये हमारा बहुत ही सिल्की स्मूथ बन के एकदम देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। कलर भी देखिए बहुत ही प्यारा कलर आया है इसका, देखने से ही खाने का मन कर रहा है। ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए। चलिए अब इसको हम सर्विंग बोल में डाल लेते हैं। और ये योगर्ट है, ये आप कभी भी ले सकते हैं। आप इसको ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में आप कभी भी इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही healthy है, बहुत ही लो कैलोरीड है। तो ये देखिए हमारा Banana-Chocolate और Strawberry FlavoredYogurt बनके बिल्कुल तैयार हो गया। हमने इसे fruits, white chocolate, dark chocolate और सिल्वर एडिबल बॉल से हमने इसको गार्निश किया है। आप अपने हिसाब से इसको गार्निश कर लें और इसको दो तीन घंटे के लिए रेफ्रिजरेट करके उसके बाद में इसको सर्व करें, तो इसका खाने का मज़ा कुछ और ही आएगा। तो ये लीजिए हमारा Strawberry और Banana-Chocolate Yogurt बिल्कुल रेडी है। देखने में जितना सुंदर तो है ही, उतना खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप इसे एंजॉय करें। अब जल्दी मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।